हेलो एवरीवन, फिर से अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी अभ्यर्थियों का, मध्य प्रदेश सभी अतिथि शिक्षक भाइयों का, बहनों बहुत स्वागत करते हैं। मध्य प्रदेश अतिथि शिक्षक भर्ती को लेकर दोस्तों जो शाला आवंटन संबंधी सूचना जारी होनी थी, आवंटन जो सूची 2024-25 में GFMS portal में दोस्तों बड़ी अपडेट जारी की गई है। अभ्यर्थियों के लिए ये बड़ी सूचना है जिसमें दोस्तों अतिथि शिक्षक वेट कर रहे थे कि कब इसकी शाला आवंटन सूची जारी की जाएगी। फाइनली उन सभी अभ्यर्थियों के लिए दोस्तों इस वीडियो में काफ़ी अच्छी इंपॉर्टेंट जानकारी देंगे। आप वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से ज़रूर देखें। ऑल ओवर इंडिया लेवल से आपको कहां से कैसे इस सूची को देखना है और क्या-क्या करना होगा, कैसे तैयार की जाएगी, साथ-साथ में भी बताएंगे। इसलिए दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से ज़रूर बने रहें। क्या-क्या नहीं करना, सारी अपडेट इसी वीडियो में। इसके लिए तो दोस्तों सबसे पहले आपको अतिथि शिक्षक प्रबंधन प्रणाली की ऑफिशियल साइट में जाना होगा जो कि GFMS portal है। और यहाँ पे दोस्तों जैसे स्क्रॉल करते हैं तो आपको यहाँ पे नए आदेश जारी होते हैं। इनके अलावा दोस्तों आपको अ, सबसे पहले अपने लॉगिन आईडी पर जाना होगा, लॉगिन आईडी करना होगा। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से इंटरफेस होगा और अपनी लॉगिन आईडी पासवर्ड करेंगे। पोर्टल पर ऑफिशियल साइट पे लॉगिन करने के बाद आ चुके हैं। और यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे थ्री डॉट लाइन का एक सेक्शन दिखाई देगा, इसी पर आपको क्लिक करना होगा यहाँ जो थ्री डॉट में। और इस पर जैसे क्लिक करेंगे कुछ इस प्रकार से इंटरफेस होगा। और आपको सबसे पहले दोस्तों क्या करना होगा, यहाँ पे जो भी है यहाँ पे देख लें गेस्ट फैकल्टी काउंसलिंग, इस पर दोस्तों आपको क्लिक करना होगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा, जिसमें अपलोड फ़ोटो दिखाई देगा, upload profile photo, view my vacancy, register choice filling for counselling, edit choice filling counselling. इनके अलावा दोस्तों बात करें तो लॉक, एक लॉक का ऑप्शन दिखाई देगा। आप लॉक कर चुके होंगे जितने भी अभ्यर्थी होंगे, या फिर अपने आप तीन तारीख को लॉक हो चुका था। तो गेस्ट फैकल्टी पोर्टल पर देखेंगे प्रिंट चॉइस फिलिंग यहाँ पे देखेंगे और इसी पर आपको क्लिक करना है। अपडेट क्या है तो बता दें दोस्तों कि इसमें बड़ी अपडेट जारी की गई है। जितने भी अभ्यर्थी हों तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देख लें नंबर ऑफ जो प्रायोरिटी नंबर है, वैकेंसी कोड है and vacancy as chosen filling date है एंड स्कूल जो आप किए होंगे और पैनल नेम देख लें। इसके साथ साथ में दोस्तों सबसे पहले आपको देखना है, अभी जानते हैं दोस्तों कि अशेष वाले जितने भी शिक्षक थे किसी न किसी स्कूल में ज्वाइन कर चुके हैं। यहाँ पे देख लें इन अभ्यर्थियों ने साठ स्कूलों को चॉइस किया था, लेकिन लॉक करने के बाद देख लें केवल उनसठ ही स्कूल रह गई हैं। तो दोस्तों इनमें कोई ना कोई स्कूल में जैसे दोस्तों पैंतीस नंबर पे यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे कोई ना कोई अतिथि शिक्षक हैं जो शेष वाले हैं उनकी लिस्ट में जारी हो चुके हैं। इसके कारण से इनकी एक स्कूल गायब हो चुकी है। तो सभी अभ्यर्थी इनको ज़रूर से ज़रूर चेक कर लें कि किन किन अभ्यर्थियों में ऐसा हो चुका है और जिन अभ्यर्थियों में हो चुका है तो एडिट तो अब हो नहीं सकता। खोलकर ज़रूर से ज़रूर एक बार चेक कर लें क्या आप लोगों की आईडी में जितनी स्कूल चॉइस किए थे वही है कि अब नए अपडेट आ चुके हैं।